नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रिया सिंह सोमवंशी। खबरों की शुरुआत बड़ी खबर से करेंगे। आज की सबसे बड़ी खबर दिल्ली की है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ईडी से आखिर भाग क्यों रहे हैं? आज शराब घोटाले में केजरीवाल को ईडी के नौवें समन पर पेश होना था, लेकिन अरविंद केजरीवाल पेश होने के बजाय दिल्ली हाईकोर्ट पहुंचे। हाईकोर्ट में गिरफ्तारी पर रोक लगाने की याचिका दाखिल कर दी। दिल्ली हाईकोर्ट में इस मामले पर सुनवाई हुई। एएसजी ने केजरीवाल की याचिका पर जवाब दाखिल करने के लिए समय की मांग की। इसके साथ ही मुख्य याचिका के साथ इस मामले की भी सुनवाई की मांग की। वहीं इससे पहले ईडी ने जब कोर्ट में दलील दी कि केजरीवाल बार-बार समन के बावजूद पेश नहीं हो रहे, तो कोर्ट ने ईडी से यह सवाल पूछा कि केजरीवाल को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा है। ईडी ने अपनी दलील में कहा कि केजरीवाल को कई बार पहले भी समन भेजा गया है, वो लोकसभा चुनाव के लिए कैंडिडेट भी नहीं है, फिर भी केजरीवाल समन पर समन के बावजूद सवालों का सामना नहीं कर रहे। तो इस पर कोर्ट ने कहा कि केजरीवाल एक पार्टी के अध्यक्ष हैं। ईडी ने कोर्ट में जवाब में कहा कि केजरीवाल को जांच में सहयोग करना चाहिए। ईडी ने यह भी जानकारी दी कि केजरीवाल वो एफआईआर रद्द करने की मांग कर रहे हैं जो कि उन पर हुई ही नहीं है। मेरे दो सहयोगी इस वक्त और अधिक अपडेट के साथ जुड़े हुए हैं। अतुल भाटिया ईडी दफ्तर से इस वक्त जुड़ चुके हैं, कुमार सोनू दिल्ली हाई कोर्ट से मेरे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले आ, कुमार सोनू, जरा ये जानकारी दीजिए, आज हाईकोर्ट में पूरी बहस क्या हुई, ईडी ने क्या-क्या दलीलें रखी हैं, कोर्ट की ओर से क्या-क्या कहा गया है?
देखिए, ईडी का एक ही तो, बात कहनी थी कि कल जब अरविंद केजरीवाल को राहत नहीं मिली दिल्ली हाई कोर्ट से, तो उसके बाद ये याचिका लगाई गई, जबकि उनका आज 11 बजे का समय था ईडी में पेश होने का, पूरा लिकर जो पॉलिसी थी उसको लेकर। लेकिन ईडी लगातार इस बात की के खिलाफ रही कोर्ट में और अभी भी जो है इस पर बहस चल रही है। ईडी लगातार ये कह रही है कि अरविंद केजरीवाल को जो है हमने बतौर निजी तौर पर जो है उन्हें बुलाया, जो लगातार मुख्यमंत्री कहते रहे कि वो किस हैसियत से मुझे बुला रहे हैं, पार्टी के अध्यक्ष होने के नाते या मुख्यमंत्री होने के नाते। तो अब ईडी ने पहली बार आधिकारिक तौर पर कोर्ट में यह भी क्लियर कर दिया है कि वो अरविंद केजरीवाल को निजी तौर पर बुला रहे हैं। दूसरी बात, ईडी ने यह भी कहा कि हम बुला रहे हैं लेकिन हम गिरफ्तारी नहीं करेंगे, इस बात का पुरजोर विरोध करते हैं। जो गिरफ्तारी पर संरक्षण देने की मांग ईडी अरविंद केजरीवाल की तरफ से की गई थी, उसका लगातार ईडी के वकील जो है विरोध कर रहे हैं। उनका साफ तौर पर कहना है हम पूछताछ के लिए बुला रहे हैं, उसके बाद भविष्य में कुछ भी हो सकता है। तो वहीं जो अभिषेक मनु सिंघवी हैं, जो कि अरविंद केजरीवाल की तरफ से हाईकोर्ट में पेश हुए, उनका साफ तौर पर यह कहना है कि अगर गिरफ्तारी पर रोक लगा दी जाए, इंटरिम राहत दे दी जाए, तो इससे ईडी के जो ईडी का जो ईडी पूरा स्ट्रक्चर है उसको किसी भी तरह से उसके साथ अन्याय नहीं होगा। लेकिन लगातार एएसजी जो है उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि जो याचिका लगाई गई, जो कल लगाई गई थी, उसको लेकर भी आज ये बात कही गई कि वो याचिका सुनने लायक नहीं है। हालांकि 22 तारीख को उस पर जो है सुनवाई होगी कि ये याचिका सुनने लायक है या नहीं है, जो समन वाली याचिका है। लेकिन आज जो अंतरिम राहत वाली याचिका है उसको लेकर लगातार दोनों पक्षों के बीच में तीखी बहस चल रही है और लगातार ईडी जो है बहस कर रही थी, ईडी की तरफ से वकील जो है बहस कर रहे थे।
हम्म जी
हालांकि ईडी की अपनी दलीलें पूरी हो चुकी है। अब जो है अभिषेक मनु सिंघवी अरविंद केजरीवाल और की तरफ से जो है पक्ष रख रहे हैं कोर्ट के सामने और माना जा रहा है कि अब से कुछ देर बाद जो है कोर्ट का निर्णय आ सकता है, जिसमें तस्वीर साफ हो जाएगी कि अरविंद केजरीवाल को राहत मिली या फिर झटका मिला। जी।
बिल्कुल, लेकिन अब अतुल जरा ये जानकारी दीजिए कि जब ईडी ये साफ कर रही है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल को तो गिरफ्तारी का ही डर है ना, ईडी ये साफ करी कि भाई हम गिरफ्तार नहीं करेंगे, आप सहयोग कर दीजिए पूछताछ में, जांच में सहयोग करिए, तो क्या अब अरविंद केजरीवाल कम से कम जब ईडी ने ये क्लियर कर दिया है कोई अरेस्टिंग नहीं होगी, तो फिर ये मानकर चलें कि अरविंद केजरीवाल सहयोग करेंगे आगे?
प्रिया देखिए, यहाँ पर एक थोड़ा सा सुधार की जरूरत है कि ईडी ने कोर्ट के अंदर Delhi high court में ये कभी नहीं कहा, आज भी ये कभी नहीं कहा कि हम उन्हें गिरफ्तार नहीं करेंगे। ईडी ने ये जरूर कहा, जब वो लगातार अभिषेक मनु सिंघवी ये बोल रहे थे कि ईडी जो है वो अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर सकती है, इसलिए वो सम्मन पर ईडी के सामने नहीं जा रहे हैं। तो ईडी का ये कहना था कि हमने कभी नहीं कहा कि हम अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करेंगे, लेकिन ईडी का इससे यह मतलब नहीं था कि वो अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार नहीं करेंगे।
हम्म
यहां पर पहले भी जो एएसजी एसवी राजू है, जो कि ईडी की तरफ से लगातार अपना पक्ष रख रहे हैं, उनका यह कहना था कि जब जांच अधिकारी के सामने अरविंद केजरीवाल पेश होंगे या कोई भी आरोपी पेश होगा तो उसके बाद यह तय होगा कि आखिर क्या तथ्य है, उनसे जो आरोपी है उससे उन तथ्यों का मिलाप कराया जाएगा और उसके बाद ये आईओ तय करेगा, यानी कि जांच अधिकारी ये तय करेगा कि उसकी गिरफ्तारी पूरे मामले के अंदर बनती है या नहीं बनती है। तो जिस तरीके से एएसजी एसवी राजू जो कि ईडी की तरफ से दलीलें दे रहे हैं और इसके अलावा अभिषेक मनु सिंघवी जो कि वरिष्ठ अधिवक्ता है, वरिष्ठ वकील है और जो कि अरविंद केजरीवाल की तरफ से Delhi high court में लगातार दलीलें दे रहे हैं, तो काफी तीखी बहस दोनों के बीच में हुई, जिसके चलते जो हाईकोर्ट है उसको भी बीच में जो जज है उनको भी बीच में बोलना पड़ा।
जी
तो दलीलें दोनों तरफ से दी जा रही हैं।
बिल्कुल
ईडी ये चाहती है कि कोई प्रोटेक्शन ना दिया जाए, ये जो अर्जी है वो सुनने योग्य भी नहीं है जो एसवी राजू एएसजी कह रहे हैं, लेकिन जो अभिषेक मनु सिंघवी है वो लगातार ये डिमांड कर रहे हैं कोर्ट से दिल्ली।
हम्म हम्म बिल्कुल अतुल, लेकिन अब देखिए अभी भी कानूनी पेच कई हैं और अरविंद केजरीवाल इन्हीं पेचों में उलझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ईडी इन कानूनी दांवपेच में उलझ जाए और फिलहाल उन्हें राहत मिलती रहे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया फिलहाल तमाम अपडेट के लिए।